मस्कार आप देखरें इंजिय टीवी आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी जोशी हलिकॉप्टर में मंत्री स्वागत में लग्शरी गारियों का काफिला और मुख्य मंत्री योगी की नसीहत की न फिक्रती न पबलिक की परिशानी की कोई परवा मंत्री जी जब सडक पर उत्रे तो पूरा शहर ठप हो गया तीन घंटे तक लोग हाफ्ते परिशान होते दिखाए दिये यह उस मुख्य मंत्री के मंत्री का कार नामा है जो सबको सादगी से रहने की नसीहत दे रहे हैं देखे कैसे इलाबाद में मंत्री के काफिले में कानून के धच्चियां उड़ाए गई मंत्री बने अभी 13 दिन ही बीते है पैर अभी भी जमीन पड़ नहीं पड़ रहे है आस्मान में हेलिकॉप्टर से उप रहे है जमीन पर उत्रे तो पैर सीधे लगज़ी कार ओड़ी में पड़े अब ये नजारा देखे मंत्री जी की कार के आगे पीछे खुर्दंग करते कारेकरताओं का हुजूम उम्ड़ा कुछ इस अंदाज में नियम खारून की थज्जिया उलाते हुई निकला यूपी में अभी अभी नागरिक उड़ेन मंत्राले का जिम्बा सभाल कर अपने घर लोटे मंत्री जी का काफिला सिक्योरिटी के लिए पुलिस की तो जिपसी मिली थी उस पर भी समत्कों ने कब्सा कर लिया मंत्री जी के कारेकरता हर तरफ मनमानिं करते दिखे हैराउन परिशान लोग चुपचाप खड़े हुकर तमाशा दिखती रहे दो चार दस मिनट नहीं पूरे तीन घंटे तक यूँ ही चलती रही सत्ता की हनक की नुमाश आफिर कौन हैं ये मंत्री जिनने ना तो सियन योगी की नसीहत का खैल था ना हैं पब्लिक की परिशानी का फिर्ट ये बताएं जरा इस से पहले इलाबाद की सलकों पर हुए इस तमाशे की तस्वीरें एक बार फिर देखिए सबसे पहले पुलिस लाइन में मंत्री जी का हेलिकॉप्टर उत्रा सबसे ज्यादा चुकाने वाली बात थी कि ये चौपर पुलिस लाइन से सिर्फ 6 किलोमीटर दूर बमरॉली एरपोर्ट से उनकर आया था यानी 6 किलोमीटर का सफर भी सलक के रास्ते पूरा करना मंत्री जी को मन्सूर नहीं था पुलिस लाइन के मैदान में पहले सही लगज़नी ओडी खड़ी थी साथ में सरकारी फॉट्शूनर कार भी थी लेकिन सरकारी कार को छोग कर मंत्री जी सवार हो गए खुली ओडी कार में आगे के तमाशे की तस्वीर देखने से पहले जरा मंत्री जी के बारे में जान भी लीजिए नाम नंद गुपाल गुपता नंदी मंत्रा ले स्टांप और नागरिक उड्डेन कैबिरिट मंत्री का पाथ साथ में नागरिक उड्डेन विभाक की सिम्मेदार है मंत्री बनने के बाद पहली बार अपने शहर आ रहाए थे ऐसे में सबक के रास्ते इलाके में आना रास नहीं आया अपना रुसूप दिखाने के लिए मंत्री जी सवार हो गए उड़न खटोरे में यहां तक तो फिर भी ठीक था जब काफिला शहर में दाखिल हुआ तब तो खट हो गई नंदी के स्वागत में पुराने इलाबाद में 200 से ज़्यादा लौच स्पीकर लगाए गए थे वो भी ऐसे वक्त में जब बच्चों का बोर्ड एक्जाम चल रहा है पूरा शहर मंत्री जी के जिन्दाबाद के नारों से गूज रहा था जोगी जिसमा कहना चाहता हूँ कि बोर्ड की परिश्या चल ला है बच्चे परिशान है दो गंटे से बच्चे को पेपर से चल ला है लेने जाना है दो गंटे से पते हुए हम लोग कार की छटपर मंत्री के अलावा उनकी पत्नी भी सवार थी तो शहर की मेर है जब पत्नी शहर की मेर और खुद कैविरेट मंत्री तो फिर सुरक्षा भी चुस्त दुरुस्त होनी चाहिए इसलिए आगे पीछे पैरा मिलिटरी के जबान चल रहे थे जो सेक्यूरिटी के लिए कड़ी मशक्कत करते दिखे नंदी पूरे रास्ते लोगों का अभी वादन सुईकार करने में मश्गूल थे लेकिन काफिले के साथ दोड़ रहे कारेकरताओं की वजह से पूरे शहर में हर कंप था बड़ी बात यह है कि नंदी से जब इस काफिले के बारे में सवाल पूछा गया तो उन्हें इसमें कुछ गलत नहीं दिखा विरोधियों की साज़श नजर आई यह विरोधी लोगों को पचेगा थोड़ी आजादी के 64 साल के बाद पहली बार 93,000 से ज़्यादा वोट दे करके जनता ने चुनने का काम किया और आम जनता यह कोई प्रोग्राम तो था नहीं इलाबाद आने का प्रोग्राम था और इलाबाद आये आम जनता आई और मैं जगे जगे लोगों से कहता रहा और लोगों ने उसका बरपूर पालन भी किया सबसे चौकाने वाली तस्वीर ये थी मंत्री की सीक्योरिटी में जो एसकाट जिपसी थी उसपर कारेकरताओं ने कबजा कर लिया था जिपसी की ड्राइविंग सीट पर भी मंत्री समर्थक की बैठा था काफिले में एक खुली जीप भी थी जिस पर सभाद नंदी के समर तक ट्राफिक नियमों के खुले आम धज्जियां उड़ा रहे थे नंद कोपाल गुपता 2014 में कॉंग्रिस के टिकेट पर लोग सभा का चुनाव लड़े थे लेकिन विधान सभा चुनाव से एन वक्त पहले बीजेपी में शामिल हो गए नंदी पहली बार 2007 में बीएसपी के टिकेट पर चुनाव जी थे मायवधी के केबिनेट में केबिनेट मंतरी का पत मिला था 2007 में नंदी ने 15 करोड की संपत्ती का प्योरा दिया था 2017 में नंदी ने अपनी फ्राफर्टी 57 करोड रुपे बताई नंदी योगी केबिनेट के सबसे अमीर मंतरी है पुक्यमंत्री योगी आधितिनाथ ने अपने सबी मंत्रियों को सक्त हिदायत दिये कि साध़ी से रहे, काफिले और पूटर के इस्तेमाल से बचे, ऐसा कुछ भी ना करें जिससे आम आदमी को तक्रीफ हो, लेकिन नंदी जब पहली बार अपने शेहर में आए तो ये सारे स जाख ताक पर रख दिये गए, नंदी पर एक बार बंप से जान लेवा हमला हो चुका है, तब से अपनी सेक्योरिटी को लेकर काफी सतर्क रहते हैं, लेकिन जब भी मौका मिलता है, पैसे का चलवा दिखाने का मौका नहीं चुकते, इमरान लई, इंडिया टीवी, इंदौर के एक नामी हॉस्पिटल में मरीज की मौत के बाद जम कर हंगामा हुआ, शेहर के गोकलदाफ हॉस्पिटल में संग के कारेकरता का कैंसल का आपरेशन हुआ था, सर्चिरी के बाद मरीज की मौत हो गई, गुसाहे लोगोंने आदे घंटे में ही पूरा कोई परनीचर पर अपना गुस्था उतार रहा है, किसी ने चैम्डर तोड़ा, किसी ने मरीजों का स्ट्रेचर जमीन पर पटक दिया, सिर्थ आदे खंटे में हॉस्पिटल का ये पूरा फ्लोर तहस नहस हो गया हंगामे की ये तस्वीरें इन दौर की हैं और पब्लिक का ये वुस्था खूटा एक मरीज की मौत के बाद मौके पर कुछ पुलिस वाले भी थे, लेकिन भीड के गुस्थे के आगे सब बेबस थे इन दौर के इस मशूर घूकलदास हॉस्पिटल में आरेसेस के कारेकरता का इलाग चल रहा था डौक्टरों ने मूग के कैंसर का आउपरेशन किया लेकिन सर्जरी के बाद हिम्मद सिंग राठोर नाम के इस मरीज की तबियत खराब होने लगी शुक्रवाज शाम हालत बिगरते ही डौक्टरों ने हिम्मद सिंग राठोर को आईसीउ में शिफ्ट कर दिया लेकिन दस मिनट के भीतर ही आरेसेस के इस कारेकरता की मौत हो गई सर्जरी कराने के बाद दूसरे दिन उनको शिफ्ट कर दिया मौत हिम्मद सिंग वेर हाउस में नौक्री करते थे इंदौर के पंडित दीन दयाल नगर मंडल में सेहक कारेवाथ साथियों ने चंदे के जरिये हिम्मत के इलाज के लिए पैसा जुटाया था आरूप है कि डॉक्टरों ने दूगंटे तक मौत की खबर छेपाय रखी हॉस्पिटल में मौजूद पत्नी को भी नहीं बताया बार यो ही लोगों को पता चला हंगामा शुरू हो गया भीड ऑपरेशन करने वाले डॉक्टर को तलाश रही थी जब डॉक्टर मौत की वज़े बताने के लिए सामने नहीं आये तो तोड़ भोड शुरू हो गई सबसे ज्यादा गुस्टा रेसेप्शन एरिया पर भूटा गुसाई लोगों ने शीशे चपना चूर कर दिये कुरसियां तोड़ डाने स्ट्रेचर और वील्चेर पर भी अपना खुस्ता उतारा जिस वक्त ये हंगामा चल रहा था हॉस्पिटल का स्टाफ चुपचा खुट तमाशा देख रहा था किसी की हिम्मत नहीं हुई कि जो इन्हें आकर रोकता खुडी जिर बाद तीन पुलिस वाले आये लेकिन भीर के घुस्से को देख कर देख रहे वो भी खामोश रहे पुलिस के जवान एक एक करड़ तोड़ खोड़ कर रहे लोगों को पकड़ रहे थी फिर भी ये भीर कुछ भी सुनने को तयार नहीं थी हंगामा बढ़ता देख कई थानों की पुलिस आई बड़े अफसर आये तब ये हंगामा शान्त हुआ आज दोपेर में तब्यत खराब होई और तब्यत खराब होने के बाद उनकी मृत्य हो गई पुलिस ये भी परताल कर रही है कहीं डॉक्टरों की लापरवाही की बजह से तो आरेसस कारेकरता की जान नहीं गई सचिन शर्मा इंडिया टीवी इंदौर